हेलो, नमस्कार, जय हिंद साथियों। जो भी स्टूडेंट फिलहाल में दोस्तों यूपीएससी, एमपीपीएससी, पीसीएस या पटवारी या कोई भी स्टेट लेवल की एग्जाम्स या सेंट्रल लेवल की एग्जाम्स की तैयारी कर रहे हैं, जैसे रेलवे डी ग्रुप हो गया, दिल्ली पुलिस हो गया दोस्तों, फॉरेस्ट गार्ड हो गया, लेखपाल हो गया, प्लाटून कमांडर, एमपीएसआई या जो भी ऐसी कॉम्पिटिशन एग्जाम्स की तैयारी कर रहे हैं, कॉम्पिटिटिव एग्जाम्स की तैयारी कर रहे हैं, उनके लिए मैं आज लेकर आया हूं भारतीय राज व्यवस्था के बारे में, यानी संपूर्ण भारतीय राज व्यवस्था का सिलेबस। इससे पहले मैं अपना संक्षिप्त परिचय दूं। मेरा नाम सचिन मंसारे है और मैं 2015 से लगाकर 2020 तक दोस्तों शासकीय महाविद्यालय सनावद में निःशुल्क यूपीएससी की निःशुल्क कक्षाओं का संचालन करता आया हूं। साथ ही सनावद शहर की सभी एकेडमीज में जीएस के रूप में मैं पढ़ाते आया हूं। और दोस्तों वर्तमान में मैं गवर्नमेंट पॉलिटेक्निक कॉलेज सनावद में जूनियर कंसल्टेंट पद पर अभी पदस्थ हूं। और इसके साथ में सनावद शहर में ही मेरी Youth सिविल सर्विसेज एकेडमी वहीं पर है, उसका जो वर्तमान में डायरेक्टर हूं। तो दोस्तों हम आज डिस्कस कर लेते हैं भारतीय राज व्यवस्था के ऊपर जो पूरी है फुल डिटेल में हम क्या क्या पढ़ने वाले हैं। और मैं आपके लिए एक छोटा सा कोर्स लेकर आया हूं जिसमें ये पूरा सिलेबस हमने, जिसके ऑडियो लेक्चर हमने और उसके साथ में आपको नोट्स भी अवेलेबल करवाए हैं। तो आप एक नज़र इस पे देख लेते हैं कि कौन कौन से टॉपिक इसमें शामिल रहेंगे। तो सबसे पहले दोस्तों संवैधानिक विकास रहेगा, इसके साथ में संविधान की प्रस्तावना, लोकतंत्र रहेगा और कार्यपालिका के बारे में, न्यायपालिका के बारे में, व्यवस्थापिका के बारे में, संसद के बारे में जो आर्टिकल 79 में दे रखा है, और लोकसभा भी हम पढ़ेंगे जो 81 में है, और कि लोकसभा का जो सदस्य है उसकी बनने की क्या योग्यता होनी चाहिए, आप डिटेल में देखेंगे। फिर इसके बाद राज्यसभा, राज्यसभा के बारे में देखेंगे, आर्टिकल 80 में दे रखा है इसके बारे में। लोकसभा में वर्तमान में बात करें कि कितनी सीटें हैं या फिर कुल सीटें कितनी हो सकती है उसके बारे में, और कौन से राज्य से कितनी सीटें आती है दोस्तों इसके बारे में पढ़ेंगे। राज्यसभा की सीटें इनके बारे में पढ़ेंगे। संविधान के कुल भाग है उसके बारे में पढ़ेंगे। संविधान की जो अनुसूचियां हैं, जैसे बारह अनुसूचियां हैं, पहले संविधान लागू हुआ था, जब जब संविधान बनकर तैयार हुआ था या लागू हुआ था दोस्तों उस समय आठ थी और वर्तमान में कितनी है, बारह है। कौन कौन से संशोधन हुए उनके बारे में पढ़ेंगे। भारत के राष्ट्रपति के बारे में पढ़ेंगे। इसके साथ ही दोस्तों उपराष्ट्रपति के बारे में पढ़ेंगे। जो भारत के राष्ट्रपति है उनके बारे में आर्टिकल फिफ्टी टू में दे रखा है, उपराष्ट्रपति के बारे में सिक्सटी थ्री में दे रखा है। महान्यायवादी दोस्तों जो भारत सरकार का प्रथम विधि अधिकारी होता है, सरकारी वकील जिसे कहते हैं, उनके बारे में पढ़ेंगे। इसके अलावा दोस्तों भारत का नियंत्रक एवं महालेखा परीक्षक के बारे में पढ़ेंगे जो आर्टिकल 148 में है, जिसको सीएजी कहते हैं, यानी कि controller controller auditor general of India जिसको कहते हैं। इसके बाद हम निर्वाचन आयोग यानी कि चुनाव आयोग के बारे में पढ़ेंगे जो आर्टिकल थ्री टू फोर में है, तीन सौ चौबीस में। फिर इसके बाद में मंत्रिमंडल, क्या होता है, मंत्रिपरिषद क्या होता है, इनके बारे में देखेंगे, बजट के बारे में देखेंगे, वार्षिक वित्तीय विवरण के बारे में देखेंगे दोस्तों, भारत सरकार के कितने खाते होते हैं, कितनी निधियां होती है उनके बारे में पढ़ेंगे, जैसे संचित निधि, लोक लेखा निधि और आकस्मिक निधि, इनके बारे में हम पढ़ेंगे। इसके बाद दोस्तों हम आ, सुप्रीम कोर्ट के बारे में यानी न्यायपालिका के बारे में देखेंगे, आर्टिकल वन टू के फोर में है, और हाई कोर्ट के बारे में पढ़ेंगे। फिर आ, बात करें राज्यों में डिस्ट्रिक्ट कोर्ट के बारे में बात करेंगे कि जिला न्यायालय क्या होता है, सत्र न्यायालय क्या होता है, भारत में हाई कोर्ट कितने हैं, इनके बारे में पढ़ेंगे। कुछ महत्वपूर्ण संविधान संशोधन होंगे, इसके दोस्तों मैं दो ऑडियो लेक्चर लेकर आऊंगा। फिर इसके बाद संवैधानिक उपचारों का अधिकार, जिसको बाबा साहब भीमराव जी अंबेडकर ने क्या कहा है कि ये संविधान की आत्मा है, संवैधानिक उपचारों का अधिकार। फिर इसके बाद हम पढ़ेंगे दोस्तों आपात उपबंध, जो तीन प्रकार के होते हैं उनको आप पढ़ेंगे। राष्ट्रीय प्रतीक चिन्हों के बारे में पढ़ेंगे। इसके बाद मौलिक अधिकार जो है इनके बारे में पढ़ेंगे, मूल कर्तव्य इनके बारे में पढ़ेंगे, राज्य के नीति निर्देशक तत्व है उनके बारे में पढ़ेंगे, नागरिकता से संबंधित पढ़ेंगे भाग दो में जो दे रखा है आर्टिकल पांच से लगाकर ग्यारह। फिर समता का अधिकार जो हमको मिला है उनके बारे में, समानता का अधिकार। फिर शोषण के विरुद्ध दोस्तों इसके भी दो पार्ट होंगे अलग अलग, शोषण के विरुद्ध में दल बदल के बारे में पढ़ेंगे, और जैसे कुछ महत्वपूर्ण आयोग है उनके बारे में, जैसे राजनीतिक दल है, कुछ पार्टियां हैं, दल बदल कानून क्या होते हैं, समितियां क्या क्या बनी है उनके बारे में पढ़ेंगे। फिर राज्य की बात करें तो राज्य में दोस्तों राज्य पुनर्गठन आयोग के बारे में पढ़ेंगे, राज्य विधानसभा के बारे में पढ़ेंगे, विधानमंडल के बारे में पढ़ेंगे, विधान परिषद के बारे में पढ़ेंगे, राज्यों के जो राज्यपाल होते हैं उनके बारे में पढ़ेंगे कि उनकी योग्यता क्या होनी चाहिए, कब तक ये रह सकते हैं, इनका कार्य क्या है, इनके बारे में पढ़ेंगे। राज्य की मंत्री परिषद मंत्रिमंडल के बारे में पढ़ेंगे, राज्य निर्वाचन आयोग के बारे में पढ़ेंगे, व्यवस्थापिका, कार्यपालिका और न्यायपालिका जो राज्य की होती है उनके बारे में पढ़ेंगे। दोस्तों राज्य के जो महत्वपूर्ण आयोग है जैसे अनुसूचित जनजाति आयोग, अनुसूचित जाति आयोग, महिला आयोग, पिछड़ा आयोग और अल्पसंख्यक आयोग, ये तमाम चीजों के बारे में हम आ, इस पर डिस्कशन करेंगे, आपको ऑडियो लेक्चर में मिलेगा। आप एक बार जरूर इसको ट्राई कीजिएगा, सुनिएगा, और मुझे विश्वास है कि आप जरूर सफल होंगे और आपको अच्छा से समझ में भी आएगा। मैं आपकी उज्जवल भविष्य की कामना करता हूं दोस्तों।